हाँ वह दोस्त क्या नाम आपका अजे अच्छ इस्कूल में नहीं जगते हैं अरव अशारा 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 घर किदर है घर किदर है अपना अच्छ अच्छ मम्मी बापा क्या करते हैं कहा के रहने वाले आप कितने साल के हो गया आप मालूम नहीं है तो यह कितने इससे पैसे मिल जाते हैं तुमको कितने पैसे मिल जाएंगे इसको बेच के कितने बज़े तक करोगे इसको फिर उसके बाद भर फिर पूरे दिन घर में क्या करते हो बैठे रहते हो तो पढ़ाई कर दिया करो पूरे दिन उसके बाद आठ बज़े के बाद तो इसको जा सकते हो अच्छा तो इसकोल में पढ़ने की इच्छा है तो बताओ तुमारा नाम लिखवा देंगे कितने भाई बहन हो आप एक भाई और तुमारे से अलग तुम अकिले अच्छा तुम तो बहुत महनती आदमी हो भाई कितने चोटे से से यह काम कर रहे दस दिन से आना शुरू किया उससे पहले नहीं अच्छा अब कहां वेच्छोगे इसको और पैसा एकदम मिल जाएगा या वो बाद में देगा पैसा क्या तुमको कुछ खाना पिना भी चाय पियोगे खाओगे कुछ बोलो तुमको पिलवाता हूं तुम ऐसा करना ना थोड़ा सा पढ़ने पर ध्यान देना थोड़ा पढ़ाई के लिए कोशिश कर लेना जब भी कहीं नजदीक बस्ती पूसरी जगह मिलेगी जहां तुम्हारा आसपास होगा तो अपना कहीं कर लेना पढ़ाई अगर तुमको होस्टल में रख देंगे कहीं जहां रहना खाना पिना सम भी लेगा उधर पढ़ लेगा नहीं जाएगा क्यों अच्छा मम्मी पापा से बिलना मी जरूरी है यह तो बात है भाई यह तो बात है तो तुम्हें बताओ कुंको यहां अच्छा लगता या गाउं अच्छा लगता लगता तो फिर इधर गाउं में अपना घर था कि अच्छा लगता लगता है तो फिर दूर आने की क्या जरूरत पड़ गई थी भी तो बहुदाओं में ले लेकिन दाखला इक पूल में जरूर अच्छा पक्कालिक वाना है क्योंकि थोड़ा जरूरी है भाई पढ़ाई की बिता तो बता है पूड़े के धेर से रोजी रोटी कमाते हैं चोटे-चोटे बच्चे तो प्लास्टिक की बहुत ले भी बिखती है काच वाली कितने की मिल बिख जाती है काच वाली काच वाली कि अच्छा क्या खाया वो बीश रुबे दिये थे मैंने कुछ नहीं खाया खाले ना उनका अच्छाँ